हेलो दोस्तों मैं राकेश शौधरी आपका मैथामेटिक्स टीचर वेलकम करता हूँ डिजिटल तैयरी के यूट्यूब चैनल हम बात कर रहे हैं राकेश यादव क्लास नोट्स के बारे में चेप्टर हमारा चल रहा है पाइप एंड सेस्टन और उसका पार्ट हम देख रहे हैं कोशेन नंबर फूर क्या गए रहा है कोशेन नंबर फूर बात करते हैं इसके बारे में कोशेन नंबर फूर आपको कह रहा है कि दो नल किसी टैंक को बारा और सोला मिनिट में भर सकते हैं दौनो नल को एक साथ खोला गया कुछ समय के लिए नल में खराबी आई उसकी वज़े से पहले वाले नल से केवल साथ बटा आठ पानी बहता है मतलब जितनी उसकी एफिशेंसी है उसका 7 by 8 ही वो कर पाता है दूसरे वाले नल से 5 बटा 6 पानी आता है मतलब B की जो एफिशेंसी है उसका केवल 5 by 6 ही हो पाता है तब खराबी को ठीक कर दिया गया तो ठीक करने के बाद टैंक 3 मिनिट में भर जाता है इसका मतलब जब ये खराबी जो भी है जो भी इसमें प्रॉब्लम आई वो सॉल कर दी गई खराबी को ठीक करने के बाद में 3 मिनिट में टैंक भर गया तो इसका मतलब जब खराबी सही हो गई तो दौनों नलों ने अपनी एफिशेंसी के साथ काम किया जो कम्प्लीट एफिशेंसी थी तो तीन मिनिट में टैंक बचा हुआ जो था वो भर गया ठीक है तो हमें ये ग्याद करना है कि कितनी देर बाद खराबी को ठीक कर दिया गया था देख लेते हैं तो सबसे पहले तो दो नल दे रखें आपको ए और दूसरा वाला बी ए कितने समय में 12 में और बी कितने समय में 16 मिनिट में उस टैंक को भर सकता है तो एलसीम ले लेते हैं जिससे हमको टोटल वर्क पता चल जाए तो अगर इसके एलसीम की बात करें तो इसका एलसीम हम ले सकते हैं बड़ा नंबर कॉन सा है 16 तो 16 का अ कितनी होगी 48 अपॉन 12 कितना 4 और 48 अपॉन 16 कितना 3 ये आ चुकी है इनकी efficiency complete efficiency इनकी लेकिन हुआ क्या है कि दौनों नलों में कुछ खराबी हो गई उसकी वज़े से जो पहला वाला नल है वो केवल और केवल 7 बटा 8 पानी निकालता है मतलब जितनी भी उसकी efficiency उसका 7 कितनी है ए वाले के बारे में बात करूँ तो complete efficiency तो 4 है लेकिन 7 बाई 80 करता है इसका मतलब ये 2 टाइमस गया 7 बाई 2 मतलब 3.5 जो है वही efficiency काम में आती है फिर second वाले नल के लिए जो B नल है उसके लिए भी यहां कह रहा है कि 5 बटा 6 ही पानी आता है उससे क्योंकि नल में खराबी है तो complete efficiency कितनी है 3 है केवल 5 बाई 6 ही हो रहा है तो 3 का 5 बाई 6 देखा ये 2 टाइमस गया ये 2.5 efficiency ही काम में आ रही है तो इसका मतलब ये हुआ कि जो A नल है वो 3.5 और जो B नल है वो 2.5 efficiency ही काम में ले रहा है जबकि efficiency है 4 और 3 क्योंकि नल में कोई ना कोई प्रॉ efficiency है वही काम में आ रही है 4 का 7 बाई 8 3.5 और 3 का 5 बाई 6 2.5 हमारे सामने आया अब हम देखते हैं आगे आपको क्या कह रहा है अब जब ये प्रॉबलम आई दौनों नलों में तो फिर क्या किया गया दौनों नलों में जो प्रॉबलम थी उसे solve कर दिया गया उसके बाद मे तीन मिनट और लिये गए दौनों नल के दौरा और उस टैंक को भर दिया गया तो मैं देख सकता हूँ A की efficiency कितनी है 4 है B की efficiency कितनी है 3 है तो दौनों मिलकर एक मिनट में कितना काम कर लेते हैं या कितने लीटर पानी डाल देते हैं ये भी कह सकते हैं तो 4 और 3 ये 7 लीटर पानी डाल सकते हैं या 7 काम कर सकते हैン एक मिनट में क्यूंकि ये इनकी complete efficiency है तो तीन मिनट में इन्होंने भर दिया जो problem थी वो sol होने के बाद तो इसका मतलब 1 मिनट में ये 7 कर सकते हैं तो तीन मिनट में इन्होंने कितना किया होगा 21 complete किया होगा लास्ट में ठीक है 48 में से 21 तो दोनों ने जब problem solve ओगई तो 3 minute में कर लिया तो इसका मतलब पहले कित quieresаров इनों ने 4th एनों कितना किया इनों ने ठीमित है 48 48 में से 21 हम Less कर लेते हैं तो 48 में से 20 गया तो कितना है 28 फिर एक और कम किया तो कितना 27 27 ये जो 27 आया है ये इन दोनो नलों ने किया है कब जब इन दोनो नल में खराबी चल रही थी उस टाइम इनकी efficiency 4 और 3 ना होकर इनकी efficiency थी 3.5 और 2.5 तो जो efficiency थी उसी efficiency से काम कर रहे थे तो 27 वर्क करवाना था इन दोनों से ही करवाना था और efficiency complete efficiency काम में ना आकर 3.5 और 2.5 efficiency काम आ रही थी तो काम कितना है 27 करने वाले कौन दोनो नल और efficiency कितनी 3.5 और 2.5 काम में आ रही है तो बस simple size से divide कर लेते हैं तो complete वर्क है 27 और 3.5 और 2.5 efficiency है तो 3 और 2.5 और 2.5 और 1 तो कितना हो गया ये 6 तो इसका मतलब 27 और 6 जिसे मैं लिख सकता हूं कितनी बार गया ये 6 का 4 से choice फिर रह गया कितना 3 तो इसको मैं लिख सकता हूं 1 बाई 2 तो finally 4 सही एक बटा 2 मतलब साड़े 4 मिनट मतलब 4.5 मिनट की बात हम करें तो इतने मिनट तक उन दोनो नलों में खराबी चल रही थी सिंपल सा तरीका था बहुत दी अच्छा कुश्चन है थोड़ा सा ट्रिकी कुश्चन है थोड़ा सा ध्यान देनी की हमें जरूरत है और वो बस इतना ही आपको ध्यान देना ये तो हम काम करी रहे थे वर्क एंड टाइम में भी किया था एफिशेंसी आगे दौनो नलों की तो दौनो नलों में खराबी चल रही है तो कम्प्लीट एफिशेंसी 4 है 7 बाई 80 हो पा रहा है तो 3.5 आगी complete efficiency 3 है 5 by 6 ही हो बारा तो 2.5 आ गई तो last में जब problem solve हो गई तो दौनों नलों की complete efficiency काम आई और 3 मिनिट में भर दिया तो 1 मिनिट में 7 करते हैं तो 3 मिनिट में 21 लास्ट में 3 मिनिट में किया है total 48 है 21 लास्ट में 3 मिनिट में कर लिया तो 27 जब खराबी थी तब किया गया होगा तो 27 है खराबी के time efficiency ये रही तो दौनों का योग आ गया total आ गया क्योंकि दौनों से ही काम हो रहा है तो इसका मतलब कितनी देर तक खराब रहा चार सी एक बटा 2 मिनिट मतलब 4 and half मिनिट तक ये खराब रहा तो आपको ये ही तो पूछा है कितनी देर बाद खराबी को ठीक किया गया तो 3.5 मिनिट बाद में खराबी को ठीक किया गया और अगर ऐसा पूछे कि कम्प्लीट वर्क कितने टाइम में हुआ जोगी पूछा नहीं है इन केस अगर पूछे तो साड़े चार मिनट ये और जो आपको ये तीन मिनट लास्ट में दे रखें तो साड़े चार और तीन कितना आ गया साड़े साथ मिनट सेवन अंड हाफ मिन कुष्चन है जो हमने अभी अभी किया है तो उसके जैसा कुष्चन है तो तरीका भी उसी का लगेगा कुष्चन आपको कह रहा है दो नल दे रखें आपको किसी टैंक को 15 और 25 मिनिट में भर सकते हैं ठीक है कोई दिक्कत नहीं है दौनों नलों को एक साथ खोला जाता है म कुछ समय के लिए नल में खराबी होने के कारण पहले नल से केवल 5 बटा 6 पानी निकलता है मलब पूरी एफिशेंसी से काम नहीं कर रहा है और दूसरे नल से 5 बटा 8 पानी निकलता है मलब दूसरा नल भी पूरी एफिशेंसी से काम नहीं कर रहा है अब खराबी को दूर क कर लिया गया था, same question है, तो करते हैं इसे, देखिएगा किस तरीके से होगा, बात करते हैं, दो null है, ये A और ये क्या B, A कितना है 15, B कितना है 25, कोई दिक्कत नहीं, LCM ले सकते हैं, तो 15 और 25 का LCM अगर मैं देखू तो 75 बनता है, तो total work आ गया मेरे पास कितना 75, चलिए, complete efficiency है, तो इनकी शमता हम निकाल लेते हैं, तो 75 अपॉन 15 करूँ, तो कितना आ जाएगा, 75 अगर मैं 15 करूँगा, तो ये आएगा कितना 5, 75 अपॉन 25 ये कितना आ गया 3, तो null A और null B, pipe A और pipe B की complete efficiency आई है 5 और 3, अब हो क्या रहा है, starting में दौनो complete efficiency से काम नहीं कर रहे हैं, जो A है, वो अपनी efficiency का कितना काम में ले रहा है, जो A है, वो अपनी efficiency का काम में ले रहा है, केवल कितना 5 by 6, तो कर लेते हैं इसका 5 by 6, कुछ cancel नहीं हो रहा है, तो 25 by 6 हम कह सको, point में लेनी कि अभी जरूरत नहीं है, अगर requirement होगी तो बात में ले लेंगे, फिर B के लिए बात करें, तो B के efficiency कितनी है, 3 है, तो वो complete efficiency से काम नहीं कर रहा है, तो कितनी efficiency काम में ले रहा है, 5 by 8, तो इसका 5 by 8 ले लेते हैं, कुछ cancel होता दिख नहीं रहा है, तो इसको भी इसी तरह से 15 by 8 ले लेते हैं, point में लाने की जरूरत नहीं है, at last point में लेकर आ जाएंगे, द अराभी को ठीक कर दिया गया, तो फिर 5 मिनिट बाद में पूरा tank भर गया, तो इसका मतलब ये problem solve हो गई, तो दौनों नलों ने अपनी जो complete efficiency थी उससे काम किया, तो A की efficiency ए 5, B की efficiency ए 3, तो दौनों की efficiency कितनी हो गई, 8 और 5 मिनिट में complete भर गया उस tank को, तो एक मिनिट में ये 8 काम करते हैं, तो 5 मिनिट में last में कितना काम किया होगा इनोंने, तो last में इनोंने काम किया होगा कितना, एक मिनिट में करते हैं, 5 और 3 कितना, 8, तो 5 मिनिट में किया होगा last में कितना, 40, टोटल कितना है हमारे पास 75 है, तो 75 में से 40 तो last वाले 5 मिनिट में हुआ है, त तो कितना हो गया 35, ठीक है, कितना आ चुका आपके बाद 35, ये 35 किनों ने किया है, इन दौनों ने ही किया है, लेकिन कब किया है, जब इन दौनों में problem चल रही थी, खराबी थी उस समय, तो उस समय किया है, तो efficiency पूरी काम नहीं आई है, तो अब हमें यही बताना है, कि ये वाला जो काम है 35, इन दौनों ने इन efficiency को काम में लेकर कितने समय में किया है, और वही हमारा answer होगा, तो efficiency कितनी है ये, efficiency है 35, sorry, work कितना है, जो इन दौनों ने किया है 35, कब जब दौनों में problem थी, खराबी थी उस समय, तो 35 उपर लिख दिया, नीचे लिखेंगे इन दौनो कि efficiency, क्या efficiency 5 और 3, 8 लिखेंगे, नहीं, क्योंकि उस समय ये 5 by 6 और 5 by 8 वाला concept काम में ले रहे थे, मतलब अपनी efficiency का 5 by 6 और अपनी efficiency का 5 by 8 काम में ले रहे थे, तो ये हो गया 25 by 6 और ये हो गया 15 by 8, तो A की efficiency ये काम में लेनी है, और B की efficiency ये काम में लेनी है, तो दौनों को काम कर रहे हैं तो दौनों को add करके नीचे लिखते हैं तो हम लिख सकते हैं इसको 25 अपॉन 6 प्लस 15 अपॉन 8 अब आपको सिर्फ और सिर्फ इसको solve करके answer निकालना आपका answer आ जाएगा देख लेते हैं इसका 6 और 8 है LCM लेना पड़ेगा LCM अगर इसका लें तो कितना आ रहा है 24 LCM 24 उपर लिख लेते हैं 35 के साथ क्योंकि upon के नीचे upon आएगा तो वो उपर ही जाएगा तो ये हो गया आपके 35 multiply 24 क्योंकि 8 और 6 का LCM आ रहा है आप देख सकते हैं आप चाहें तो यहां अलग से solve करके फिर वो डारेक्ट लिख सकते हैं fraction जो आ रहा है और नहीं तो यहीं पर solve करें तो भी वही बात 8 और 6 का LCM आ गया कितना 24 तो 6 से 20 जो upon में 24 था वो उपर जाएगा तो मैंने directly उपर लिख लिए 24 तो ये नीचे जो LCM आया 24 6 से 24 cancel होगा कितनी बार 4 बार 25 का 4 से करेंगे कितना 100 तो ये आया 100 फिर 8 से 24 cancel होगा कितना 3 बार 15 का 3 से करेंगे कितना 45 तो ये 45 तो इसका हमले ये कितना हो गया 145 तो ये नीचे आ गया 145 चलिए अब कुछ यहاں cancel हो रहा है तो cancel कर लेते हैं तो मैं देख सकता हूँ यह cancel हो रहा है किस से इसको कर सकते हैं सबसे पहले गया है 2 और फिर कितना 4 तो कितना हो गया है यह 9 तो 24 multiply 7 upon 29 इसको आप आग़े solve कर लेंगे तो point में जो भी या mix fraction मिस्रविन में जो भी आएगा वो आपका answer मिल जाएगा, तो finally answer आगया 7 multiply 24 upon 29, आगे आप solve कर सकते हैं कोई बड़ी बात नहीं है, तो same question था, तो same concept लगाया बस पिछले और इस question में फरक सिर्फ इतना सा है, कि पिछले question में ये जो efficiencies आ रही थी ये efficiency easily निकल रही थी, लेकिन यहाँ पर efficiency fraction में आईए, आप यहाँ पर इसको point में ले सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, point में लेंगे, फिर उनको यहाँ पर लेंगे, तो again point में आएगा, तो इनको fraction में लेकर यहीं पर at last point हम निकाल लेते हैं, नहीं तो point में लेकर plus करेंगे, फिर 35 इस point का इसमें division करेंगे तो fraction में ज़्यादा अच्छे solve कर सकते हैं decimal point के comparison, तो finally आपका answer आ गया, जो की है, 7 multiplied 24 upon 29, finally आगे भी solve करके इसको निकाला जा सकता है फर्क सर्व इतना है पिछले और इस question में, कि वहाँ पर points में आ रही थी आपकी, और यहाँ पर fraction में लेकर चल रहे हैं ता कि calculation फोरी सी आसान हो, यह था हमारा question number 5, बात करते हैं इसी तरह के last question, question number 6 के बारे में, तो देखते है question number 6 क्या कह रहा है question number 6 आपको कह रहा है कि, दो नल दे रखें आपको, जो कि किसी टंकी को 30 और 36 बिनट में भर सकते हैं, ठीक है दौनो नलो को एक साथ खूला गया परन्तु शुरुआत से ही कुछ खराबी की वज़े से पहले नल से 5 बटा 6 पानी निकलता है और दूसरे नल से 9 बटा 10 ही निकलता है, सेम question है अब खराबी को ठीक कर लिया गया और ठीक करने के 15 से एक बटा 2 मिनिट बाद मतलब 15 मिनिट बाद, टैंक भर गया, तो ग्यात ये करना है कितने समय बाद खराबी को ठीक कर लिया गया था, सेम question है तो करते हैं इसे, ये है आपका पहला नल A और ये दूसरा नल B, जो की कह रहा है 30 और ये 36 LCM लेना, इनका LCM ले लेते हैं, इन दौनों का LCM हमने ले लिया, जो की आएगा कितना 18018 अब इनकी efficiency ले लेते हैं तो इनकी efficiency क्या होगी निकाल सकते हैं 180 अपॉन 30 अगर मैं करूँ, तो ये हो गया कितना 6, और 180 अपॉन 36 करूँ, तो ये हो गया कितना, दौनों की efficiency, complete efficiency आ चुकी लेकिन starting में दौनों अपनी complete efficiency से काम कर ही नहीं रहें, ये कर रहा है अपनी efficiency का ये जो है, अपनी efficiency का कितना कर रहा है, आप देख सकते हैं 5 by 6, तो ये 5 by 6 तो ये 6 से 6 गया, तो कितना कर रहा है, केवल 5 कर रहा है और B जो है, अपनी efficiency का efficiency कितनी है, 5, कितना कर रहा है, 9 by 10, तो ये 9 by 10, तो ये भी आसानी से निकल पा रहा है, तो ये कर रहा है, केवल 4.5 और complete efficiency का 5 by 6 और 9 by 10 हमने निकाला जो कि 5 और 4.5 आया A और B के लिए अब देखते हैं आगे क्या कह रहा है अब आपको आगे कह रहा है कि कुछ समय बाद में वो खराबी जो थी जो problem थी दौनों नलों में वो solve कर ली गई तो ठीक करने के बाद में साड़े 15 मिनिट में टैंक भ है तो दौनों की मिला कर कितनी होगे 11 और दौनों ने पर मिनिट जो है 11 काम किया है और कितने मिनिट में complete कर लिया है बचावा जो था 15 and half मिनिट में बलब साड़े 15 मिनिट में तो काम कितना किया last में इन्हों ने वो हम देखें तो वो हम निकाल सकते हैं यहां से 15 साही एक 2 यह time है और efficiency कितनी है दौनों की complete 11 तो फिर यह कितना काम उन्होंने किया तो 31 का आप 11 से multiplication करेंगे तो कितना बनेगा 3, 4, 1 divided by 2 और अगर देखें इसको तो कितना हो गया यह 170.5 यह done हो चुका है टोटल कितना है 180 है उसमें से 170.5 लास्ट में हुआ है जब दौनों pipe की problem solve हो गई थी उस समय हुआ तो इसका मतलब जब दौनों pipe में problem थी तब कितना काम हुआ टोटल 180 है उसमें से 170.5 जो है लास्ट में हुआ है तो इसका मतलब कितना है लेस कर लिए गई तो 180 में से 170.5 लेस किया तो यह आया 9.5 तो 9.5 जो काम है वो कब हुआ जब दौनों pipe में problem चल रही थी ठीक है तो काम कितना हुआ 9.5 हुआ किन से हुआ दौनों से और किस efficiency से हुआ 5 और 4.5 की efficiency से हुआ क्योंकि complete efficiency काम में नहीं आ रही थी तो दौनों के efficiency का sum करके नीचे लिख लेंगे क्योंकि दौनों ही काप कर रहे थे तो 5 और 4.5 का सम कर लेते हैं वो कितना है 9.5 ही है तो कितना आया एक अंस्वर कितना हुआ हमारा 1 क्यों यही तो पूछा गया था कितने समय बात खराबी को ठीक कर लिया गया तो कितने टाइम तक खराब रहे एक मिनट तक खराब रहे एक मिनट बाद में उनको सही कर लिया और अगर कुश्चन यह पूछा जाता कि कम्प्लीट वर्क जो है वो कितने टाइम बाद में हुआ तो एक मिनट तक तो वो खराब थे और साड़े पंदरा मिनट तक वो दौनों सही थे तो इसका मुलब टोटल जो वर्क है कम्प्लीट जो वर्क है वो साड़े सोला मिनट में हुआ सिक्स्टीन एंड हाफ मिनट में कम्प्लीट हुआ तो आसान था कोई दिक्कत नहीं थी वही कंसेप्ट और वही तरीका था तो फाइनली हमारा आंसर आया इसका एक मिनट क्योंकि एक मिनट तक दौनो नल खराब चल रहे थे और यही पूछा है कितने समय बात खराबी को दूर किया गया तो एक मिनट तक खराब चल रहे थे तो एक मिनट बात में खराबी को दूर कर लिया गया ये था हमारे pipe and system का question number 6 और ये था हमारे pipe and system का part number second बात करेंगे question number 7 से part number 3 में तब तक channel को subscribe और वीडियो को like and share जरूर जरूर कीजिए और आपके comments भी comment box में कीजिए thank you so much please like share subscribe डिजिटल तैयारी